हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल आज निहा स्टाइल टिप्स और मैं हूँ आपकी दोस्त निहा आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि पिंपल्स के प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं आजकल हर युवा कील मुहासों की समस्या से बहुत जादा परिशान है इनसे निजात पाने के लिए वो हर संभव नुस्खा और इलाज अपनाता है लेकिन कील मुहासे वो इसके संबंदित ऐसी अवस्था है जिसमें चेहरे पर काले या लाल रंग के दाने हो जाते हैं और जब इसे दबाया जाता है तो इसमें से कोच सफेद रंग का पानी निकलता है इसे दबाना बिलकुल भी ठीक नहीं होता क्योंकि इसके दबाने के बाद आपके चेहरे पर गहरे दाग धब्बे बन जाते हैं और ये बिलकुल भी ठीक नहीं हो पाते लेकिन कील मुहा से याने की पिंपल्स होने की सबसे बड़ी वज़ा क्या है आप जानते हैं दोस्तों आज मैं आपको यही बताऊंगी कि क्या है कील मुहा से होने के सबसे बड़े reasons पहला reason में आता है junk food और तला भुला खाना इससे हमारी skin oily हो जाती है और जिससे pimples हो जाते हैं हमारी skin पर दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप में चैनल पर new है तो प्लीज में चैनल को सबस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को हिट कर दे जिसे मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले दोस्तो पिंपल्स की प्रॉब्लम बहुत ही जादा एक ऐसी समस्या बन गई है जो कि आजकल हर युवा को परिशान कर रही है तो मैंने इस पर सोचा है कि मैं इसकी एक सीरीज बनाऊंगी जिसमें मैं आपके लिए 5-6 वीडियो लाऊंगी इसमें हमारा इरादा ये रहेगा और इसमें हमारे बताने का भी तरीका ये रहेगा कि हम पिंपल्स की शुरुआत से लेकर पिंपल्स के दाग दब्बे को कैसे ठीक किया जाएगा इस सब के बारे में मैं आपको इन्फॉमेशन दोंगी पिंपल्स होने की बड़ी वज़ा में से एक वज़ा है जंक फूर्ट और तले भुने भोजन का अधिक सेवन करना ऐसे भोजन से आपकी तवचा ओईली हो जाती है और उससे कील मुहा से और पिंपल्स पैदा हो जाते हैं आपकी तवचा पर दूसरा है यदि तवचा प्रदूशन और धूल मिटी से ज़्यादा संपर्क में रहती है तो इस वज़र से भी चेहरे पर आपकी गंदगी जमा होने की कारण कील मुहा से निकल जाते हैं इसलिए कोशिश करें कि बाहर जादे समय चेहरे को अच्छी तरह सर ढख कर चले और रोजाना चेहरे की सिफाई अच्छे से करें तीसरा है जादा कौफी या चाए पीने से में सी बम बनने लगते हैं जो बाद में चेहरे पर मुहा से आने का कारण भी बन सकते हैं चौथा अधिक धुम्रपान और शराब का सेवन भी पिमपल्स के लिए जिम्मेदार हो सकता है कई बार पिमपल्स आने की वज़ा जैनेटिक भी हो सकती है वही कुछ लोगों की तवचा बहुत ओईली होने के कारण भी आपके जल्दी जल्दी पिमपल्स उस पर हो जाते हैं कई बार दवायों के ज़्यादा सेवन वह हार्मोन में बदलाव के कारण भी पिंपल हो जाते हैं चहरे को बार बार सावन से धोने के कारण पिंपल्स की शिकायत हो जाती है क्योंकि ऐसा करते रहने से आपके चहरे की स्किन ड्राइ हो जाती है जिसमें pimples निकलना बहुत ही जादा आसान हो जाता है यदि आपको बार-बार अपनी तुछा को धोना भी है तो आप उसे साफ पानी से धोई तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि pimples होने के कारण और reasons क्या क्या होते है मेरी आने वाली आगे की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी जो कि हमारा पार्ट टू वीडियो वनेगा पिंपल्स के उपर उसमें मैं आपको बताऊंगी कि हमारे चेहरे पर एक ही जगा पर बार-बार पिंपल्स आने के क्या कारण होते हैं और इससे हम निजात कैसे पा सकते हैं वैसे ही आने वाली हर सीरीज में मैं आपको पिंपल से कैसे हम बिल्कुल चुटकारा पा सकते हैं उसके बारे मैं आपको इन्फोर्मेशन दूँगी आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे प्लीज आप बताना ना भूले और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलती हूँ आप से अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखे